नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हंसराज राठौर और मैं एक किराना salesman हूँ। हमारे YouTube चैनल हंसराज किराना में आपका स्वागत है। तो देवेंद्र भाई ने मुझे कमेंट करके पूछा था, सर मुझे जानकारी देने की कृपा करें, मेरा सामान क्यों नहीं बिक रहा। तो आज उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि टाइम की, आप कितना टाइम दे रहे हो इस काम को। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप नौकरी करते हो, चाहे तो सरकारी जॉब हो या प्राइवेट सेक्टर हो, तो कम से कम आपको आठ घंटे टाइम आपको देना पड़ेगा वहां पर। आठ घंटे से ड्यूटी कहीं भी कम नहीं है, तो कम से कम आठ घंटे तो आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप नया काम शुरू कर रहे हो तो कम से कम आठ घंटे तो आपको देने ही पड़ेंगे। आठ घंटे आप दोगे, आपका सामान बिके या ना बिके, फिर भी आपको फील्ड में कम से कम आठ घंटे तो रहना ही है। दोस्तों अगर आप आठ घंटे टाइम देते हो तो आठ घंटे में आप कम से कम पच्चीस से तीस दुकानें अटेंड कर लोगे। अगर 25 से 30 दुकानों पर आप जाते हो तो कम से कम आपसे 10 से 15 दुकानदार तो सामान लेंगे ही। कोई सौ रुपए का लेगा, कोई 200 का, कोई 500 का, कोई हजार का। इस तरह आपकी मिनिमम 200 रुपए का एवरेज तो आ ही जाएगा। अगर आप 15 दुकानों पर भी जाते हो तो तीन चार हजार की बिक्री आपकी आराम से हो जाएगी। और दोस्तों जैसे आप घर से निकले और आपने घंटे दो घंटे काम किया और फिर आपने सोचा कि मेरा तो सामान ही नहीं बिच रहा, चलो घर चलते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको फील्ड में मिनिमम आठ घंटे तो रहना ही है। आप दो दुकानों पर जाओ, फिर तीसरी पर जाओ, फिर चौथी पर जाओ, ऐसे ही ऐसे करके आप जाओगे तो कोई ना कोई तो आपसे सामान जरूर लेगा। तो मिनिमम आपको आठ घंटे रहना है। अगर आप आठ घंटे फील्ड में रहते हो और कम से कम आपको कंटिन्यू ये एक महीना करना है। एक महीना आप करके देख लो, आपसे ऑटोमेटिकली लोग जुड़ जाएंगे और आपका सामान भी बेचने लगेगा। तो एक पॉइंट तो दोस्तों ये हो गया। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की। तो दूसरा पॉइंट ये है, मैंने जब काम शुरू किया था तो मैं क्या करता था, जैसे दूर से ही दुकानदार भाई से पूछ लेता कि आपको सामान चाहिए कि नहीं। तो एक अंकल ने मुझे बताया था, उनकी भी दुकान थी, तो उन अंकल ने मुझे बताया था कि आप ऐसा मत करो, आपने नया काम शुरू किया है, क्योंकि वो अंकल मुझे पहचान गए थे क्योंकि मैंने उन्हें दूर से ही पूछा था। तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको क्या करना है। तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको बाइक खड़ी करनी है पहले, फिर आप देख लें दुकानदार कहीं बिजी तो नहीं, किसी कस्टमर को सामान या किसी और काम में बिजी तो नहीं है, तो आपको दो चार मिनट वेट कर लेना है। अगर आप ऐसा करते हो तो दुकानदार की नजर में तो आप पहले से ही हो कि सामने वाला बंदा खड़ा है दो चार मिनट से, तो जब दुकानदार फ्री हो जाए तब दुकानदार से आपको बात करनी है और पूछना है। जैसे कोई भाई है या बहन है या अंकल है या आंटी है, तो आपको पूछना है कि आपको सामान चाहिए, हमारे पास ये, ये सामान है, तो आपको जो जो सामान है वो सब बताना है। और सामान आपको याद रखना है कि आपके पास क्या क्या सामान है और आपके पास जो जो सामान है वो सब सामान आपको बता देना है। अगर फिर भी वो सामान नहीं ले रहे तो आपको निराश नहीं होना, उनसे बोलना है आपको कि कोई बात नहीं, आप अगली बार ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है, हमारा तो काम है बताने का जो हमने आपको बता दिया। अगर आप लगातार दो चार बार कंटिन्यू उनके पास गए तो उनको ऐसा लगेगा कि ये बंदा हर बार आ रहा है और हर बार मुझे सामान दिखा रहा है, अपना टाइम भी बिगाड़ता है, तो क्यों ना इससे दो चार आइटम ले लूं। तो इस तरह आपका सामान बेचने लगेगा। तो आपको कम से कम महीने भर ये भी करना है। अगर आप ऐसा करके देख लो, फिर आप एक महीने बाद देखना आपकी ऑटोमेटिक बिक्री बढ़ जाएगी। तो दोस्तों ये हो गया दूसरा पॉइंट। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। तो तीसरा पॉइंट ये है दोस्तों कि आप सुबह सात बजे घर से निकले, पहली दुकान पर आप गए, तो जो ताजगी और एनर्जी आपकी पहली दुकान पर है वही आपकी एनर्जी लास्ट दुकान पर होनी चाहिए। दो चार आइटम दिखाए आपने और फिर आपने सोच लिया कि मुझसे लेंगे तो नहीं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आप, आपको लास्ट दुकान पर भी वही एनर्जी और वही ताजगी होनी चाहिए, तो आपको सामान सब कुछ दिखाना है। तो फिर भी आपको पूरा सामान दिखाना है। अगर आप बीच बीच में थक रहे हो तो आप थोड़ा रेस्ट ले लो, दो चार मिनट आराम कर लो। जब आप रिलैक्स हो जाओ, आपका मूड फ्रेश हो जाए, जब आप दूसरी दुकान पर जाओ, तो इस तरह आपका काम चलने लगेगा। तो ये तो हो गया दोस्तों तीसरा पॉइंट। अब बात करते हैं दोस्तों चौथे पॉइंट की। तो चौथा पॉइंट ये है कि आपको सिलेक्टेड आइटम रखने हैं, जो आपके वहाँ चलते हो वही आइटम रखनी है। तो शुरुआत में आपको क्या करना है, आप दो चार आइटम ऐसे रखो जो आपके वहाँ सबसे ज्यादा चलते हो। जैसे मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ पर स्वीटी गोल्ड सुपारी चलती है और हर दुकान पर आपको मिल जाएगी। और आप लेकर जाते हो और दुकानदार से पूछते हो तो एक दो पैकेट तो हर दुकानदार आपसे ले ही लेगा। तो उसमें क्या है, वो अड़तालीस रुपए की पड़ती है और पचास रुपए की बेचती है और दुकानदार के उसमें साठ बनती है। तो उसमें एज अ salesman दो रुपए का ही Profit है, लेकिन हर दुकानदार आपसे ले लेगा। और भी कई तरह के प्रोडक्ट हो सकते हैं, तो आप अपने वहाँ पर देख लें आपके वहाँ पर कौन सा चल रहा है, वही आप प्रोडक्ट रखें। जैसे आप देख सकते हो ये है अंकल सुपारी और पांच रुपए वाली है। अभी इस पर एक स्कीम चल रही है, आप देख सकते हो इसके अंदर एक कूपन निकलता है और इस पर लिखा भी है। तो कूपन दस रुपए से लेकर और पच्चीस रुपए तक निकलता है। तो दोस्तों मान लीजिए इसमें दस रुपए का कूपन निकला, तो ये सुपारी है पचास रुपए की और इसमें पाँच पाँच रुपए वाले बारह पीस हैं और इसमें तैयारी है साठ रुपए की। तो एज ए salesman आपको दो ही रुपए मिलेंगे अगर आप कूपन के साथ बेचते हो तो। लेकिन मैं आपको बता दूं ये हर दुकानदार ले लेगा, क्योंकि इसमें अगर दस रुपए का ही कूपन निकला तो दस रुपए तो दुकानदार को वैसे ही मिल रहा है, क्योंकि पचास रुपए की है और बारह पीस है तो साठ की तैयारी है, दस रुपए वो मिल गए और दस रुपए का कूपन निकला तो दुकानदार को कितने की पड़ गई, चालीस रुपए और तैयारी है साठ रुपए की, तो दुकानदार का हो गया बीस रुपए का Profit. और दोस्तों अगर पच्चीस रुपए का कूपन निकल आया तो सुपारी पड़ गई पच्चीस रुपए की और तैयारी कितनी है साठ रुपए की, तो पैंतीस रुपए का Profit एक पैकेट में है। जब दुकानदार को पैंतीस रुपए का Profit होगा तो वो आपसे ऐसे ही प्रोडक्ट मांगेगा। तो दुकानदार को अगर पैंतीस रुपए का Profit होता है एक सुपारी बेचने पर, तो दुकानदार यही सुपारी बेचेगा और दूसरी भूल जाएगा। तो दोस्तों आपको इसी तरह के प्रोडक्ट रखने हैं। इन प्रोडक्ट में मार्जिन कम है, लेकिन दुकानदार हर कोई आपसे ले लेगा। अगर दुकानदार आपसे जुड़ जाएंगे फिर आप और भी आइटम दुकानदार को दिखा सकते हो और दे सकते हो और उन्हें बेचकर आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। मान लीजिए कि आपको सुपारी का पैकेट आपने बेचा और उस पर दो रुपए का ही Profit आपको हुआ, और अगर आपने एक जार बेच दिया उस पर आपको बीस रुपए का Profit हो गया, तो आपको एक दुकानदार से बाईस रुपए का Profit हो गया। और भी कई आइटम है, जैसे इनाम है, बच्चों के खिलौने हैं, बबल्स है, इस तरह के आइटम आप रख सकते हो, ये खूब बेचते हैं। और दोस्तों आप देख लें, आप सिलेक्टेड आइटम ही रखें जो आपके वहाँ चलते हो। शुरुआत में आपको भले ही कम मार्जिन हो, लेकिन लोग आपसे जुड़ जाएंगे, फिर आप उन्हें और भी सामान दे सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मैंने जो जानकारी दी है वो आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को कर दे लाइक और चैनल को कर ले सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।